Hi everyone, my name is Alok and welcome to Amplify Learning So, आज के इस video में हम देखने वाले हैं, bubble sorting की help से हम किसी भी word वाले array को, या फिर basically string वाले array को कैसे sort करते हैं इसके बारे में आज हम देखने वाले हैं तो पहले हम discuss करेंगे कि कौन कौन से questions हम करेंगे तो basically यहाँ पे हम दो questions करने वाले हैं पहला question थोड़ा simple होगा, जहाँ पे हम सिफ एक array को sort करेंगे और दूसरा वाला question जो हम लेंगे हैं यहाँ पे वो दूसरे वाले question में हम दो array को लेंगे और sorting करेंगे एक array के basis पे तो basically string वाले array को sort करने में आपको सिखाने वाला हूँ बहुत से बच्चे number वाले array को sort कर लेते हैं बट string वाले array में sorting करने में उनको problem होता है तो क्या-क्य differences होते हैं number वाले array और string वाले array के बीच यह सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा अगर आप इस वाले वीडियो को पूरा end तक देख लोगे तो तो चलो हाई बिना time-based के जल्दी से वीडियो को start करता है पहला question देखते हैं कि हम कौन सा वाला program बनाने वाले हैं पहला question जो हम यहाँ पर करेंगे वह करेंगे यह means question is वाप to input this size of an array from the user मतलब user से हमें पहले तो array का size इंपूट कराना है and enter in names from him मतलब user से सबसे पहले हमें array का size इंपूट कराना है user ही हमें बताएगा कि उसको 5 names input करने है 10 names इंपूट करने है वह हमें basically size बता देगा पहले और उसके बाद उतने ही number of names हमें उससे इंपूट कराना है फिर हमें क्या करना है sort the name name या sort the array जिस आरे में input कराया हूँगे names sort the array in descending order sort the array in descending order तो हमें array को descending order में sort करना है and then उसको print कर देना है and then print तो हमें क्या करना है user से पहले हमें size input कराना है array का उसके बाद में हमें array में names को input कराना है फिर हमें array को sort करना है और उसके बाद उस sorted वाले array को print कर देना है यहां पे तो देखते हैं यह वाला problem किस तरह solve होगा तो यहां पे हम blue.j open करके इस program को जल्दी से बनाना है start करते है so blue.j open कर लेते हैं भी तो अभी यहां पे हम बना लेते हैं class and class का नाम दे देते है sort so we will name the class as sort तो यह हमने बना ली है class and भी इसको open कर लेते हैं यहां पे so I think program आप लोग को इतना दिख जायगा zoom in करके तो चलो यहां पे हम class का नाम दे देते है class sort and जल्दी से इसमें बना लेते है main function because हमें main function की requirement तो हर program में होती है public static void main string args यह हमने बना लिया public static void main string args and class के अंदर main function तो basically हमारा class का structure ready है अब हमें यहां पे करना क्या क्या है वो देखते हैं तो सबसे पहला काम तो हमें user से size input कराना है array का तो यहां पे scanner का object बनाते हैं because हम scanner की help से यहां पे input लेंगे आप चाहो तो buffer reader की help से भी ले सकते हो यहां पे simple रखने के लिए हम scanner class की help से input लेंगे तो scanner का object बना लिया फिर user को एक message देंगे system.out.println enter the size of array तो user ही हमें बताएगा कि उसको कितने size का array चाहिए और उस size को हम एक variable में ले लेते हैं int size में ठीक है int size is equal to int.next entity तो size variable में उस array का size हमें मिल जाएगा फिर यहां पे उपर हम करा लेते हैं import scanner class को because हमने अगर उसको use किया है तो हमें उसको import भी कराना पड़ेगा तो import java.util.scanner यह हो गया हमारा scanner class का import अब इसके बाद में हमें size तो मिल गया अब हमें array को बनाना भी होगा so we will make an array of size जो हमें user ने दिया होगा तो हम यहां पे लिख लेते है int a array का नाम a ले लेते है is equal to new int और यहां हमें size बताना होता है तो square bracket के अंदर हम size variable को भीज़ देंगे size के अंदर जितना भी value user हमें देगा like three size देता है तो तीन नाम्स का array बन जाएगा अगर five देता है तो five size का array बन जाएगा जितना भी size हमें user ने दिया होगा उतने size का यहां पर array बन के तयार हो जाएगा अब इसके बाद में अगला काम क्या होता है अगला काम यह है कि हमें user से यह सारे elements को input कराना है input कराने के लिए क्या करेंगे user को message एक देदेंगे enter enter और यहां पे जितना भी user ने size दिया होगा size print कर दो आगे लिख दो names तो enter जितना भी user ने size दिया होगा वो number print होगा और उसके बाद में यह लिखके आ जाएगा अब इसके बाद में हमें array में name input कराने है तो name input कराने के लिए आपको मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है तो यहां पे हमें एक loop चलाते हैं int i is equal to 0 i less than array आपका क्या है size तो आप कराई चुके हो तो यहां पे i less than size लिख सकते हो direct i plus plus तो यह हमने चला लिया loop loop के अंदर क्या करेंगे हमें input कराना है basically तो यहां पे लिख देंगे a at i is equal to in dot यहां पे आपका जो array होगा वो कैसा होगा लेकि ना sorry आपको name input कराने थे यहां पे तो int नहीं लेंगे हम फिर यह sorry मैं number के हिसाब से बता दिया था यहां पे अगर हमें words का input कराना है तो फिर यहां पे हमें array भी कैसा बनाना होगा string size का ठीक और यहां पे क्योंकि string type का array है आपको name input कराने है तो यहां पे आप scanner class का कौन सा function यूज करोगे in.next line मतलब यहां पे आप name input कराओगे user से तो इतना array इतना program हमारा क्या गरेगा यहां पे array बना देगा जितना भी size user ने हमें दिया होगा उतने size का array बन जाएगा तो इतना काम हमारा भी यहां पे हो गया अब इसके बाद में हमें क्या गरना है देखो इसके बाद में एक बार आप क्या करो इस original array को print कर दो तो एक बार यहां पे हम इस original array को print कर देते हैं कुछ इस तरह तो printing करने के लिए यहां पे message दे देंगे user को original और उसके बाद में यहां पर सारे elements करने के लिए आप क्या लिख दो system.out.print एक ही लाइन पर सारे elements को हम प्रिंट करेंगे और यहां लिख देंगे a at i और उसके बाद एक space देंगे कॉमा लगा के तो कुछ इस तरह एक ही लाइन पर सारे elements आपके array के print हो जाएंगे कौन से वाले array के जो अभी sorted नहीं है अभी हमने sorting नहीं लगाई है तो हमने input करा लिया और original array को यहां पर प्रिंट कर दिया अब हम लगाने जा रहे हैं यहां पर sorting ठीक है तो यहां से हम apply करेंगे bubble sort तो यहां से आपका main जो टेकनीक है bubble sort का वो लगने वाला है देखो तो bubble sort टेकनीक में देखो दो array लगता है first array आपका होता है sorry दो loop लगता है पहला loop आपका होता है for int i is equal to 0 i less than size size आपका यह है size minus 1 होता है and i plus plus तो यह आपका पहला loop होता है second loop आपका होता है for int j is equal to 0 j less than size minus i minus 1 ठीक है n minus 1 यहां size minus 1 पहले loop का boundary होता है and second वाले loop का boundary होता है n minus i minus 1 यह फिर size minus i minus 1 plus plus j plus plus इसके बाद पर यहां पर हम check करते है condition लगाते है यह कि क्या पहला वाला element बाद वाले element से बड़ा तो नहीं है लेकिन वो कब लगाते हैं जब हमें ascending order में करना होता है वैसे यहां पर क्या करेंगे a at j is less than if a at j is less than a at j plus 1 तब हमें क्या गरना है swapping लेकिन अब यहां पर ध्यान रखो एक चीज़ का कि यहां पर जो आपका array है वो int type का नहीं है यह कब करते यह चीज़ अगर यह चीज़ condition हम कब कर चेक करते यह पहली चीज़ तो for descending order है ठीक है मैं लिख दो यहां पर for descending order और यह भी काम हम कब करते जब हमारा जो array होता वो number के type का होता मतलब integer type का होता तो यहां पर हम directly strings को यह चीज़ लगा के comparison नहीं कर सकते strings का तो यहां पर हम क्या करना होगा यहां पर हमें function use करना पड़ेगा directly नहीं कर सकते तो यहां पर हम लिखेंगे if aaj.compareTo function का हम यहां पर use करेंगे string का एक function होता है compareTo तो हमने चेक किया if aaj.compareTo a is less than 0 मतलब क्या aaj छोटा है aaj plus 1 से तो हमने लिखा aaj.compareTo aaj plus 1 string is less than 0 क्या aaj छोटा है तो उसको हमें swap करके आगे भेजना है तब हम लगाएंगे swapping यहां पर swapping कर देते हैं तो यहां पर swapping कैसे करेंगे swapping करना आई थिंक आप सबको आता होगा तो हम लिखेंगे यहां पर string एक t variable ले ले लेता है string t is equal to a at j फिर a at j is equal to a at j plus 1 then a at j plus 1 is equal to t तो यह हमने देखो दोनों strings को swap कर दिया और इसके बाद में यह loop बंद कर देंगे और यह वाला loop भी बंद कर देंगे तो यह क्या करेगा यह हमारे string वाले array को descending order में sort कर देगा और उसके बाद यहां पर array हमारा sorted हो जाएगा तो इसके बाद में आप क्या करो अपने sorted वाले array को यहां पर print कर दो मैं इसे को copy कर लेता हूँ यहां पर देता हूं sorted array sorted array और यहां पर यही सेम चीज़ है जिससे आपने उपर original array को print किया था अभी array आपका sort हो चुका है तो वही array आप sorted वाला यहां पर print हो जाएगा तो मनें यहां पर heading एक दे दिया sorted array और उसके बाद उस array को यहां पर कुछ इस तरह प्रिंट कर दिया तो अभी हम इस program को compile करके देखते हैं कि हमा प्रोग्राम compile हो रहा है और रन करके देखते हैं तो compiled no syntax error अभी इसको run करते हैं तो यह open होके आगया हमाँ terminal window अब यहां पर हम कुछ input देते हैं and input size हम थोड़ा छोटा देंगे ताकि हम चेक कर सके असानी से तो हम 5 size का array बना लेते हैं और यहां पर हम input देके देखते हैं कुछ नाम और सारे capitals में देंगे तो पहला नाम जैसे दे देते हैं zebra second नाम दे देते हैं elephant और तीसरा नाम दे देते हैं butterfly चौथा नाम दे देते हैं lion और एक और वैसे कितने है one two three four I think four names पर ही हो गया कुछ एक सेकंड कुछ error आया है यहां प्रोग्राइम में यह equal to होगा कि I think यहां पर कुछ गलत हुआ है I think कुछ गलत हुआ है I think कुछ गलत हुआ है एक निट गोदरा फिर से चेक करते हैं कुछ प्रोग्राम के रंटाइम में कुछ दिखत हुआ है तो जब ही हमने four size यहां पर दिया sorry five size दिया तो एक नाम हमने input किया एसी देखे देखते हैं लोगो टी ए ए ए एस ए ए एस ए ए ए एस ए ए ए ए एस ए ए ए आप लोग भी ध्यान रखना जब भी हम इस का यूज करते हैं to input multiple lines तो वहां पर ऐसे कभी-कभी errors आ जाते हैं तो यहां पर मैं इस error को दूर करने के लिए क्या करूंगा मैं यहां पर scanner class की help से input ना कराके मैं यहां पर buffer reader class की help से input करा लेता हूँ तब देखो मैं आप प्रोग्राम एकदम सही से work करेगा तो यहां पर आप ऐसे exam में यह भ को उसकी scanner class की गलती के विए जासता तो देखलो यहां पर buffer reader की help से अगर हम input करा है तो हम लिखेंगे buffer reader br is equal to new buffer reader new buffer reader और उसके बाद फिर new input stream reader इसके अंदर object पास करना होता है तो new input stream reader इसका object हमें buffer reader के अंदर पास करना होता है और new input stream reader को parameter चाहिए होता है system.in तो यह यहां पर हमने object बना लिया buffer reader class का अब buffer reader class का use कर रहे हैं तो यहां पर हमें import कराना पड़ेगा buffer reader class को तो यह होती है java.io package में और यहां पर दो तीन classes input होंगी तो इसलिए यहां पर direct लगा देता है import java.io.start या asterisk और यहां पर buffer reader का use करते हैं तो main function में हमें exception लगाना देखो हमने यह change किया है तो हमें अपना function भी change करना पड़ेगा input वाला तो यहां पर जब size को input कराओगे तो कैसे input कराओगे यहां पर हम use करेंगे br.readline function का तो br.readline क्या गरता है हमें input लाके तो दे देगा लेकिन यह input किसमें होगा string type में तो इस string type के input को हमें convert करना पड़े इंटेजर में तो इंटेजर डॉट पार साइंटी एक function होता है जो किसी भी string को convert कर देता है इंट में तो यहां पर हम इंट में convert करा लेंगे अपने इस वाले input को ठीक है तो इंटेजर डॉट पार साइंटी br.readline और उसके बाद जब हमें array के elements को input कराना है तो यहां पर हम directly लिख सकते हैं br.readline तो यहां पर हमने input करा लिया अपने जो भी array था वह तो अभी हम रन करके देखते हैं इस program को अभी कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए I think तो class compiled no syntax error अभी हम रन करते हैं और इस बार हमाई size अगर हम 5 देंगे तो 5 elements काईदे से input हो जाएंगे चलो देखे दे तो पहला नाम हम देते हैं caps lock on कर लेता हो, तो पहला नाम दे देते हैं like tiger, second नाम दे देते हैं zebra, third नाम दे देते हैं butterfly, कुछ भी आप दे सकते हो, आपके according है, चॉथा नाम हम दे देते है lion and पांचमा नाम हम दे देते है monkey की अभी देखो lines 5 है तो यह ध्यान रखना है जब भी scanner class से आप input कराते हो तो multiple lines input कराने में थोड़ा सा वो दिक्कत पैदा करता है buffer reader में ऐसी कोई problem नहीं होती है तो देखो 5 हमने value दिया था 5 size दिया था तो 5 नामs proper input हो रहे हैं अब enter करते हैं तो सबसे पहले देखो आपका original array प्रिंट हुआ यहां पर sorted array next line पर नहीं प्रिंट हुआ यह चीज बस है तो इसको भी ठीक कर देते हैं जल्दी से फिर देते हैं यहां पर slash n लगा दो तो last line आपका अगली line से print होगा slash small n अभी run करके देख लेते हैं फिर से एक and butterfly तो कैसे भी आप नाम दो यह सारे descending order में या उल्टे order में print होंगे उल्टे alphabetical order में पतलब last letter वाला जो भी वर्ड होगा पहले आएगा तो एंटर करते हैं तो देखो original array हमारा print होगा जैसे हमने यहां पर नेम्स को दिया था उस तरह से and sorted array हमारा किस तरह print हुआ है sorted array में सा जाने हं रहा हुआ लेवार करता हैं तो एक बार दिया था मान लो यहां पर इन नेम्स को आपको asending order में अगर print करना होता है तो अब बस change कहा होते हैं अगर आपको asending order में करना होता तो बस आपका ये वाला symbol क्या हो जाता less than की जगा greater than हो जाता तब इसका मतलब क्या होता इ यह ascending order में print करता है names को तो एक बार run करके देख लेता है तो मान लो size फिर से 5 ले ले लेता है फिर से names को input करके देखते हैं zebra, tiger, lion, butterfly and last name हमने क्या लिया था elephant तो इनको enter करके देखते हैं तो देख लो पहले तो original array print हो गया ऐसे जैसे हमने नाम को input किया था and sorted array में इस बार देखो ascending order में सारे नाम print होके आये हैं तो कुछ इस तरह हमने देखो array को sort कर लिया ascending order में तो जब ascending order में करना होगा तब condition क्या रहेगा यह वाला अगर descending order में करना था तो descending order में condition क्या रहता है this so I think आपको यह अला program समझ में आया होगा कि हमने कैसे किया तो अभी हम देखते हैं एक और प्रोग्राम bubble sort का basically sorting का bubble sort तो हम टेखनीक यूज कर रहे हैं यह अपर अभी एक और प्रोग्राम हम देखते हैं sorting का और जहां पर हम दो array input करेंगे user से कुछ इस तरह तो देख लो प्रोग्राम मैं आपको प्रोग्राम बता देता हूं कौन सा करने जा रहे हैं फिर उसको करते हैं so next program that we will do is this so next program is this question number two so question number two जो हम करेंगे वह होगा यह वाप तो इनपूट वाप तो इनपूट the size from the user पहले आप size input करा दो अब किसी की प्रोग्राम में मानलो size नहीं बोलता है तो आप size को अपने according भी लेके चल सकते हो शुरुआ से पांच लेलो दस लेलो ठीक है यहाँ पर मैं ज्यादा clear रखने के लिए वाप to input the size from the user and input to 1D arrays पतलब आपको दो अलग-अलग one dimensional arrays input कराने है one for names and other for storing the addresses of those persons तो मतलब हमें क्या करना है हमें 2 arrays को input कराना है basically एक array में हमें क्या input कराना है लोगों के नाम and दूसरे array में हमें क्या input कराना है उनके addresses तो दो array हमें बनाने होंगे एक नाम के लिए एक address के लिए तो हमें आपर करना क्या है sort the array sort the array according to their names sort the array according to their names मतलब हमें names के according arrays को sort करना है according to their names and and simultaneously sort their addresses to मतलब हमें क्या करना है basically हमें उनके names के according दोनों arrays को sort करना है और फिर हमें उनके addresses को भी जैसे मालो आपने ए वाले नाम को उपर लेकिया है उसका address भी आपको simultaneously sort करना होगा then last में आपको क्या करना है print the sorted array as follows then last में आपको जो sorted array होगा वो आपको कुछ इस तरह print करना होगा name इस तरफ और उनके addresses इस तरफ तो आपको इस तरह कुछ list form में print करना होगा names address names address और name आपके क्या होने चाहिए ascending order में sort होने चाहिए तो कुछ इस तरह हमें यहां पर करना है तो देखते हैं इसका program कैसे होगा and चले उसको बनाना भी start करते हो so I think problem अभी clear हो गया होगा आपको that हमें यहां पर दो array बनाने है पहरे तो हमें size input कराना है user से फिर दो array बनाने है और उसके बाद दोनो arrays में हमें input कराना है user से नाम और उनके addresses बार-बार और फिर हमें names के basis पे array को sort करना है and name and addresses दोनों ही sort होगे पर किसके basis पे करेंगे नाम के according sorting होगा उसके बाद में sorted array को हमें इसकुछ list form में print कर देना होगा आखरी में तो यह अलब प्रोग्राम जल्दी से कर लेते है because यहां पे हम आया पास में इतना program तो already है बस हमें इसी में थोड़ा सा modifications करने है तो मैं इसी को copy कर लेता हूँ जल्दी हो जाएगा थोड़ा सा आप लोको भी time बचेगा तो यहां पे हम इसको ले लेते हैं class का name sort names तो हमने class का नाम ले लिया है sort names इसको open कर लेते हैं and मैं आप size increase कर देता हूँ थोड़ा सा अभी I think आप लोको दिख रहा होगा तो अभी यहां पे मैं बनाना स्टार्ट करते हैं इस प्रोग्राम को तो यहां पे again buffer reader से ही input होगा because last file में भी buffer reader से ही हमने कर रहाया था because मैंने बताया था कि multiple lines में scanner class थोड़ा issue करता है तो चलो अभी यहां पे हम करना स्टार्ट करते है इस प्रोग्राम को तो देखो इतना प्रोग्राम तो सेम ही रहने वाला है कि user से हमें size को input कराना है बस यहां पे फर्ग क्या होगा कि इस वार आपको दो array लेके चलने हो एक आपका names का array और एक आपका address का array तो यहां पे हम change क्या क्या करेंगे देखो सबसे पहले हम यहां पे एक ही जगा string name ले लेते हैं एक array आपका होगा sort names सबसे पहले हम एक चीज़ change कर देते है that is a हम यहां पे सबसे पहले array का नाम ले लेते हैं string name ठीक है एक array आपका हो गया name store करने के लिए and एक array आपका बनेगा addresses store करने के लिए तो एक array हम बना लेते हैं address तो name एक array address दूसरा array तो दो one dimensional array हमने अलग-अलग बना लिए अब इन दोनों arrays में हमें user का नाम और उसका address input करना होगा from the user तो हम user को यहाँ पर एक message देंगे enter the name and address of size print होगा और यह मतलब enter the name and address of जितना भी size हमें मिला होगा 510 उतने persons तो user को एक message आएगा that आप लोगों का नाम और उनका address input करो ठीक है उसके बाद में अब यहाँ पर क्या करना है हमें नाम और address input कराना है तो जहाँ पर हमने सिर्फ single dimensional single array को input करा था यहाँ पर अब ही आप दोनों arrays में input करा लो तो name set i is equal to यहाँ पर लिख दो br.readline सीदे सीदे आपका वहाँ से नाम input हो जाएगा और नाम के बाद आपको उस person का address भी store कराना होगा तो यहाँ पर लिख दो address वाले array में address at i is equal to br.readline br.readline क्यों लिख रहे हैं because हम buffer reader class की help से इस बार input करा रहे हैं तो यहाँ पर दोको नाम और address तो input हो गए जितने भी size का आपने array बनाया है वहाँ पर नाम और address हमने input करा लिए यहाँ पर अब इसके बाद में original array चाहो तो आप मत भी print करो because इस बार आपका दो array है उनको छोड़ो अब हम लगाएंगे इसके बाद input कराने के बाद हम लगाएंगे bubble sort अपने arrays में तो देखो bubble sort same उसी तरीके से लगेगा लेकिन इस बार हम से क्या का आगया है ascending order में ascending order के हिसाब से कर लेते हैं ascending order के हिसाब से कर लेते हैं ascending order में क्या चेक करते हैं that if a at j is greater than a at j plus 1 तो यहाँ पर greater than symbol लग जाएगा बस compare to function में और इसके बाद में हमारा array जो भी होगा sort हो जाएगा लेकिन array यहाँ पर हमें कौन सा sort करना था names तो यहाँ पर हम name array को ले लेते हैं यहाँ पर हम name array को ले लेंगे इस तरह ठीक है बस यह change कर देंगे तो हमारा array जो होगा name वाला वो sort हो जाएगा अब लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना हैं थोड़ा सा सोच के देखो कि आपके पास दो array हैं दो list हैं एक में नाम एक में उनके address तो अगर आप name वाले array को sort कर रहे हो तो साथ ही साथ आपको addresses भी तो sort करने पड़ेंगे न because अगर name आपके उपर नीचे हो जाएंगे तो address क्या address आपके बदल नहीं जाएंगे तो जैसे जैसे आप name वाले array को बदल रहे हो वहाँ पर name वाले array को जब आप उपर नीचे कर रहे हो तब आपको साथ ही साथ addresses को भी उनके साथ साथ ऐसे simultaneously sort करना पड़ेगा या पर swap करना पड़ेगा addresses को भी तो यहाँ पर आपने name को sort किया है swap the name अब names के साथ साथ आपको यहाँ पर address को भी swap करना होगा simultaneously swap the address to तो जब नाम को swap करोगे name के basis पर यहाँ पर sorting होगा तो आपको addresses को भी swap करना पड़ेगा कैसे आप यहाँ पर एक दूसरा variable ले लो string t1 और यहाँ पर हो जाएगा address array address वाले array को भी आप swap करो simultaneously तो address वाले array को यहाँ पर swap करेंगे तो सारे यह जितने array है यहाँ पर array के नाम यह हो जाएगे address तो basically सीधा सीधा मतलब यह है कि जब आपके पास दो one dimensional array होंगे और आपसे कहा जाएगा कि एक के basis पर दोनों को sort करो तो कहीं ना कहीं एक के basis पर कर रहे है किसके basis पर कर रहे है और यहाँ पर भी names हो जाएगा name.compare to name at j plus one विकाज हमारा array भी change हो गया है तो यहाँ पर condition में आप कौन सा लगाऊगे जिसके basis पर आप sort कर रहे हो किसके basis पर sort कर रहे हो names के basis पर तो name वाले array पर condition लगेगा फिर उसके बाद में लेकिन sort आप दोनों को करोगे मतलब swapping आप दोनों की करोगे name वाले array का भी देखो यह swapping हमने name वाले का करा and simultaneously आप यहाँ पर अपने address वाले array को भी swap कर दोगे अब यहाँ पर धियार रखना है and simultaneously address वाले array को भी swap कर देना है तो चलो अभी इसको run करके देखते हैं कि हमाँ program correctly run कर रहा है कि नहीं तो program complete हो गया हमारा चलो इसको अभी compile करते है compile no syntax error अभी इसको run कर लेंगे तो यह हमने run किया program तो अभी हम यहाँ पर input देखते हैं कुछ और input देखते हैं like हम पहले 5 size का array चलो देखते हैं और यहाँ पर 5 नाम और 5 addresses हम यहाँ पर input कर के देखते हैं तो मान लो हमने एक नाम दिया capitals में देते हैं तो जैनब इक नाम दे देते हैं address दे देते हैं आगरा उसके बाद एक अगला नाम देते हैं और फ्रम लखनौ औंज एक और नाम देते हैं प्टना सब्सक्तर में देते हैं परिया इनका फिल दैते और आर्यन का अड्रेस हम दे देते हैं, for example, Mathura तो इतने हमने नाम दिये, इतने हमने अड्रेस दिये तो अभी हम यहाँ पे इसको रन करके देखते हैं, क्या हमारे नाम सौर्ट हो रहे हैं पे और यहां पर उंड्रेस किनल और उनने हमाई हमाई नाम सौर्ट हो कहा है यह पर गूल क폰 क्रेकशंव फिल्परिट ही नाम सौर्ट हो रहे है नेम के अड्रेस पेदियाँ आढ़ेस हैं हमने 9 र कूरिय उनका अड्रेस पेदियोत उनके पीटियाँ है तो जैसे जैसे आपका name swap हुआ होगा वैसे वैसे आपका address भी swap हुआ होगा तो कुछ इस तरह हम करेंगे इस program को आप लोग इबार और देख सकते हो ये है पूरा program मैं आप एक बार पूरा program आपको दिखा देता हूँ ये पूरा program है और ये bubble sort हमने लगाया बस ध्यान रखना swapping के time आपको दोनों array को साथ साथ swap करना होगा name वाले को भी and address वाले को भी उसके बाद ये रहा printing का तो ये है पूरा program I hope guys आप लोग को ये आला program समझ में आया होगा पूरा तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर चैनल पे नहे हो तो प्लीज इस चैनल को स्ब्सक्राइब भी कर लेना तो चलो मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई